आज का इस video में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कैसे आप pf me nominee add करेंगे मोबाइल फ़ोन से। साथ ही साथ मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप नॉमिनी का photo crop करेंगे, कैसे आप प्रोफाइल कंप्लीट करेंगे, कैसे आप यहाँ पर आपका जो पीडीएफ फाइल है वो कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। एक ही video में आपको सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सो video को आप लास्ट तक देखते रहिए और चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। दोस्तों, जब से यहाँ पर pf me nominee add करने का process चालू हुआ है तब से काफ़ी ज़्यादा pf का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर काफ़ी ज़्यादा बदलाव हुआ है। सो इस video में मैं आपको लेटेस्ट process दिखाऊंगा कैसे आप अपना मोबाइल फ़ोन से खुद से यहाँ पर pf me nominee को ऐड कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। सो दोस्तों, मैं अभी आ गया हूँ मेरा मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको सबसे पहले अपना मोबाइल पर यहाँ पर टाइप करेंगे, आप गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। उसके बाद आप टाइप करेंगे EPFO member home. तो आप कुछ इस तरह से टाइप कर लेंगे। टाइप करने के बाद आपका सामने बहुत सारे लिंक आएगा। यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, हो सकता है आपका यहाँ पर काफ़ी सारी और भी एक्स्ट्रा लिंक आ जाए। तो जिस जहाँ पर भी लिखा रहेगा मेंबर होम करके, आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर जूम किया। आप यहाँ पर टाइप करने के बाद आपका सामने काफ़ी सारे लिंक आ जाएगा। तो आपको कहीं पर भी क्लिक नहीं करना है, जहाँ पर ऐसा आएगा मेंबर होम लिख के आपको वहाँ पर क्लिक करना है। उसके अलावा मैं इस लिंक को मेरे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ पर क्लिक करके भी आप जा सकते हो। तो अभी मैं यहाँ पर मेंबर होम जहाँ पर लिखा है वहाँ पर मैं करता हूँ क्लिक। क्लिक करते ही मेरे सामने यहाँ पर EPFO का जो वेबसाइट है यहाँ पर ओपन हो गया है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, अभी जो वेबसाइट ओपन हुआ है यह सिर्फ मोबाइल मोड पे ही ओपन हुआ है। अभी सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ऊपर दिख रहा है एक रेड कलर का ऑप्शन, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, आपका सामने यहाँ पर दिखाई देगा डेस्कटॉप साइट करके एक ऑप्शन। तो आपको क्या करना है, डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या हो जाएगा, ये जो वेबसाइट है ना, जैसे लैपटॉप में जैसे कंप्यूटर में ओपन होता है, कुछ इस तरह से आपका मोबाइल पर भी ठीक इसी तरह से वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले यह चीज़ करना है, आपका जो वेबसाइट है उसे डेस्कटॉप मोड पर इनेबल करना है। अभी यहाँ पर देख सकते हो मेरे सामने यूएन नंबर, पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ गया है, यहाँ पर कैप्चा डालने की ऑप्शन भी आ गए हैं। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, यूएन नंबर डालेंगे, अपना पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पर कैप्चा फिल करके यहाँ पर साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपका जो वेबसाइट है, आपका जो pf account है, आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे। बहुत सारे लोगों को क्या होता है, pf का पासवर्ड याद नहीं होता है। इसके लिए आप यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन आता है, देखिए फॉरगॉट पासवर्ड, तो आप उस पर क्लिक करके आप अपना नया पासवर्ड बना सकते हो। इसके लिए आपका आधार कार्ड नंबर डालना होगा और बहुत ही आसानी से आप पासवर्ड बना पाएंगे। तो अभी मैं फ़िलहाल यहाँ पर क्या करता हूँ, यूएन नंबर पासवर्ड डाल के कैप्चा जैसा लिखा है ऐसा लिखता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करके लॉगिन हो जाता हूँ मेरे अकाउंट पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो अकाउंट है इस पर मैं लॉगिन हो चुका हूँ।
यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देगा, सबसे पहले फाइल नाउ और लेटर। तो आपको यहाँ पर लेटर के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको सबसे पहले काम क्या करना है, अभी यहाँ पर अगर मैनेज के ऑप्शन पर जाएंगे, उसके बाद अगर आप e-nomination के ऑप्शन पर आएंगे तो यहाँ पर डायरेक्टली e-nomination आप फिल नहीं कर सकते हो। यहाँ पर क्या लिखा दिखा रहे देखिए, unable to proceed, please upload your profile photographs. Profile photographs को आप पहले यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसके लिए आप क्या क्या करना होगा, आपको यहाँ पर व्यू के ऑप्शन पर आना होगा। उसके बाद प्रोफाइल के ऑप्शन पर जाएंगे, क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना जो प्रोफाइल फ़ोटो है यहाँ पर अपलोड करेंगे। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर जो भी डिटेल्स है, जैसे कि मान लीजिए आपका यहाँ पर परमानेंट एड्रेस है, करंट एड्रेस है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस अगर यहाँ पर अगर अपडेट नहीं है, तब सबसे पहले यहाँ पर परमानेंट एड्रेस, करंट एड्रेस को यहाँ पर अपडेट करना होगा। उसके बाद जाके आप यहाँ पर e-nomination कर पाएंगे। अगर आप परमानेंट एड्रेस, करंट एड्रेस अगर अपडेट नहीं करते हो तो आप यहाँ पर e-nomination update नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको तीन चीज़ करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर एक फ़ोटो अपलोड करना है। उसके बाद अगर यहाँ पर कुछ किसी भी चीज़ अगर आपका पेंडिंग रहता है तो आप यहाँ से अपडेट कर देंगे। जैसे कि यहाँ पर मैरिटल स्टेटस आ रहा है, तो अगर आप शादीशुदा हो या आप मैरिड हो या अनमेरिड हो, अगर आप यहाँ पर अपडेट नहीं है तो बाजू में एक पेंसिल का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पर पेंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करके आप ये सब चीज़ यहाँ पर अपडेट करेंगे। जितना भी यहाँ पर इनकम्प्लीट चीज़ है, जैसे कि आपका qualification, marital status, married unmarried, permanent address, current address, तो अगर ये सब ये सब चीज़ अगर आपका यहाँ पर अपडेट नहीं है, बाजू में आपको पेंसिल का आइकॉन देखने को मिलेगा। आप पेंसिल के आइकॉन पर क्लिक करके ये सब चीज़ को अपडेट करेंगे। उसके बाद मैं आगे का process मैं आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक फ़ोटो यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ। सो इस video की लास्ट में मैं आपको दिखाने वाला हूँ आप कैसे प्रोफाइल फ़ोटो को यहाँ पर resize करेंगे, कैसे उसको पिक्सल में कन्वर्ट करेंगे और आपका जो nominee का फ़ोटो कैसे resize करेंगे। ये सब चीज़ मैं इस video की लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। आप बने रहिए हमारे साथ। और काफ़ी सारे बहुत सारे लोग यहाँ पर क्या करते हैं, सब डिटेल्स तो फिल करते हैं, टाइप कर पाते हैं, लेकिन जो प्रोफाइल फ़ोटो जो होता है, nominee का जो फ़ोटो है, यहाँ पर बराबर से resize नहीं कर पाते और यहाँ पर अटक जाता है। तो आप इस video को ध्यान से देखिए लास्ट तक, तो आपको पता चलेगा कैसे आप प्रोफाइल फ़ोटो को क्रॉप करेंगे, कैसे आप उसको resize करेंगे। सो मैं मेरा अभी ऑलरेडी फ़ोटो resize है, मैं अभी यहाँ पर अपलोड करके आपको दिखाता हूँ। अपलोड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर चेंज फोटो लिख के एक ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक कर देंगे चेंज फोटो के ऑप्शन पर। उसके बाद आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आता है बाद में ब्राउज़र का, क्या ब्राउज़र में क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपका यहाँ पर गैलरी ओपन हो रहा है। तो आपको सबसे पहले आपका जहाँ पर भी आपका जो फ़ोटो सेव रहेगा आप वहाँ पर क्लिक कर देंगे, उसी फ़ोटो पर क्लिक कर देंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर दिया, उसके बाद डन के ऑप्शन पर क्लिक किया। यहाँ पर लिखा आ रहा है देखिए प्रीव्यू। आपको यह करना क्या है, आपको प्रीव्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
प्रीव्यू के ऑप्शन पर क्लिक करते ही नीचे की तरफ आपको यहाँ पर लिखा आएगा अपलोड फोटोग्राफ्स, आप उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर लिखा रहा है are you sure to upload preview photograph, तो आप यहाँ पर ओके करेंगे। यहाँ पर आपका जो फोटो है यहाँ पर अपलोड हो जाएगा, यानी आपका जो प्रोफाइल फोटो है इस ये अपलोड हो गया है। अभी अगर आपको दिख रहा होगा तो यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो प्रोफाइल फोटो है यहाँ पर शो कर रहा है। अभी नीचे की तरफ मैं वही काम करता हूँ, यहाँ पर मेरा जो एड्रेस है यहाँ पर अपडेट नहीं है, तो मैं यहाँ पर पेंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर डिटेल्स को फिल कर देता हूँ। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस सेम है तो आपको दोनों जगह टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन आएगा, देखिए current address is same as the permanent address, आप उस पर क्लिक करेंगे। उस पर अगर क्लिक करेंगे तो आपका क्या होगा, जो परमानेंट एड्रेस है वही करंट एड्रेस हो जाएगा। अगर आपका एड्रेस अलग-अलग है तो आप अलग-अलग से टाइप कर सकते हो। अगर आप सेम एड्रेस पर रहते हो तो आप नीचे यहाँ पर टिक करेंगे तो आपका जो एड्रेस है डबल टाइप करने की ज़रूरत नहीं होगा। तो एड्रेस वगैरह टाइप करने के बाद यहाँ पर आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। सो, अभी मैं यहाँ पर मेरा जो एड्रेस है यहाँ पर फिल कर दिया और मैं यहाँ पर इस पर भी क्लिक कर दिया, current address is same as the permanent address, मैं इस पर टिक कर दिया, आप यहाँ पर देख सकते हो। अभी मैं यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। सो, नीचे की तरफ आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो लिखा आता है एड्रेस सेव्ड सक्सेसफुली। अगर अभी आप एड्रेस को देखते हो, अगर आप व्यू के ऑप्शन पर अभी क्लिक करेंगे, उसके बाद प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो एड्रेस है यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि मैं यहाँ पर जो एड्रेस फिल किया आप यहाँ पर देख सकते हो दिखाई दे रहा है। पहले यहाँ पर रेड कलर था तो अभी यहाँ पर मेरा एड्रेस आ गया। सो दोस्तों यहाँ पर हम लोग का जो पहला जो स्टेप है प्रोफाइल को कंप्लीट करने का जो स्टेप है यहाँ पर ख़त्म हो गया है। अभी सेकंड स्टेप में आगे बढ़ना है। जैसे कि अभी यहाँ पर नॉमिनेशन अपडेट करना है तो इसके लिए सबसे पहले करेंगे आप मैनेज के ऑप्शन पर क्लिक। उसके बाद नीचे आपका सामने ऑप्शन आ जाएगा e-nomination का, उस पर करेंगे क्लिक। क्लिक करते ही यहाँ पर आपका प्रोफाइल से रिलेटेड काफ़ी सारे यहाँ पर डिटेल्स शो हो जाएगी। अगर यहाँ पर किसी चीज़ अगर इनकम्प्लीट रहता है तो यहाँ पर रेड कलर का दिखाई देगा और आपका जो e-nomination का process है वो आप कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ से आपको पता चलेगा। यहाँ पर अगर किसी चीज़ अगर पेंडिंग रहता है तो आप यहाँ पर प्रोफाइल में जाएंगे और उसको पहले फिल करेंगे, उसके बाद यहाँ पर फिर से आएंगे। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मेरा यहाँ पर पूरा जो प्रोफाइल है यहाँ पर कंप्लीटेड है। तो अभी मैं यहाँ पर डायरेक्ट प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। अभी आपका सामने यहाँ पर लेकर आ रहा है हैविंग फैमिली, तो आप यहाँ पर येस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। येस के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर लिखा आ रहा है ऐड फैमिली डिटेल्स, तो आपको यहाँ पर फैमिली डिटेल्स को यहाँ पर ऐड करना है। इसके लिए आप क्या करेंगे, आपका जो nominee का डिटेल्स है यहाँ पर ऐड करेंगे। nominee का आधार कार्ड नंबर, nominee का जैसे आधार कार्ड में जैसे नेम है ऐसा आप यहाँ पर टाइप करेंगे। Date of birth, gender, रिलेशन, अगर आप रिलेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो wife, son, daughter, depend father, depend mother, यानी कि यहाँ पर ब्रदर एंड सिस्टर का यहाँ पर ऑप्शन नहीं है। Wife, son, daughter, depend father, depend mother, ये सब ऑप्शन है। तो आप यहाँ पर इन लोगों को यहाँ पर नॉमिनी के लिए ऐड कर सकते हो। यहाँ पर देखिए उसके बाद एड्रेस को फिल करने के ऑप्शन आता है। तो अगर आपका जो एड्रेस है प्रोफाइल में अभी अभी जो मैंने जो डिटेल्स को जो एड्रेस को यहाँ पर अपडेट किया है, अगर ये एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस सेम है तो आप इस पर क्लिक कर देंगे सेम एज मेंबर जो रेड कलर का लिखा दिखा रहा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अपना प्रोफाइल पे जो मैंने एड्रेस फिल किया था वो एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। नेक्स्ट आप क्या करेंगे, यहाँ पर click here to upload photographs, उस पर क्लिक करके आप अपना नॉमिनी का फोटो यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर सभी डिटेल्स मैं अभी यहाँ पर फिल करता हूँ। दोस्तों एक चीज़ का ध्यान दीजिए, काफ़ी सारे लोगों को एक कन्फ्यूजन होता है यहाँ पर। पहले यहाँ पर एड्रेस के बाद में यहाँ पर बैंक का ऑप्शन आता था, मानी बैंक डिटेल्स जानने के लिए यहाँ पर ऑप्शन आता था, लेकिन ये ऑफिशियली रिमूव किया गया है E P F, E P F O की तरफ से। तो आपको यहाँ पर क्या है कन्फ्यूज़न नहीं होना है कि मेरे दूसरा लोगों का यहाँ पर दूसरा लोगों का वीडियो पे यहाँ पर बैंक डिटेल्स डालने का ऑप्शन आ रहा है लेकिन मेरा नहीं आ रहा है, ऐसा करके आपको यहाँ पर टेंशन नहीं लेना है। ये EPFO की तरफ से ऑफिशियली यहाँ पर बैंक डिटेल्स का जो कॉलम था यहाँ पर रिमूव किया गया। तो अभी मैं यहाँ पर डिटेल्स को फिल करता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस मैं आपको आगे बताता हूँ। सो मैं अभी यहाँ पर मेरा नॉमिनी का डिटेल्स यहाँ पर मैंने फिल कर दिया और यहाँ पर मैंने नॉमिनी का फ़ोटो भी यहाँ पर अपलोड कर दिया। जैसे मैंने प्रोफाइल फ़ोटो अपलोड करके दिखाया था, ठीक इसी तरह यहाँ पर नॉमिनी का फ़ोटो मैंने अपलोड कर दिया। उसके बाद आपका सामने यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक टिक मार्क करने का, आप इसे टिक मार्क कर देंगे, आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद आप क्या करेंगे, सेव फैमिली डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है देखिए फैमिली डिटेल्स सेव सक्सेसफुली। अगर आपका नॉमिनी का आधार कार्ड में नॉमिनी का नेम में कुछ अगर मिस्टेक रहता है तो यहाँ पर आपका जो फैमिली डिटेल्स यहाँ पर प्रॉपरली ऐड नहीं होगा, यहाँ पर कुछ मिसमैच लिखा आ जाएगा या कुछ यहाँ पर रॉन्ग दिखाएगा। सो हम लोग को अभी इतना करने के बाद नेक्स्ट क्या करना है, नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर लिखा आएगा EPF नॉमिनेशन, तो आप यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा देखिए सिलेक्ट करके आप उस पर टिक करेंगे, ऐसा क्लिक करेंगे इसका ऊपर। उसके बाद यहाँ पर राइट साइड में आएंगे तो यहाँ पर लिखा आ रहा है टोटल अमाउंट शेयर, यानी आपने जो एम्प्लॉय को, आपने जो नॉमिनी को यहाँ पर ऐड किया है उनको कितना परसेंट आपका यहाँ पर आना चाहिए। आपका बाई चांस अगर डेथ हो जाता है तो आपका यहाँ पर कितना परसेंटेज उनका अकाउंट में जाना चाहिए, उनको कितना परसेंटेज आप देना चाहते हो तो यहाँ पर आप टाइप करेंगे। अगर मान लीजिए आप यहाँ पर नॉमिनी एक जन, दो जन, तीन जन, चार जन अगर आप ऐड करते हो तो उनको अलग-अलग आपका हिसाब से यहाँ पर शेयर दे सकते हो। जैसे कि किसी जन को ट्वेंटी परसेंट, किसी जन को थर्टी परसेंट, किसी जन को फिफ्टी परसेंट, ऐसा आप सेट कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर सिर्फ एक ही ऐड किया तो मैं इनको अभी हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ हंड्रेड। यहाँ पर आप टोटल अमाउंट ऑफ शेयर डालने के बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, सेव EPF नॉमिनेशन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर और एक चीज़ ध्यान दीजिए, जैसे कि यहाँ पर हम लोग के सामने ये पेज तो ओपन हो गए हैं, लेकिन आज से कुछ दिन पहले ये पेज ओपन करने के लिए उससे पहले आपको EPS डिटेल्स को फिल करना होता था।
ईपीएस डिटेल्स को फिल करने के लिए अलग से कॉलम आता था, जैसे कि नॉमिनी का डिटेल्स फिल करने के लिए जैसा हम लोग को कॉलम मिला था, तो ऐसा ही ईपीएस डिटेल्स को फिल करने के लिए यहाँ पर एक कॉलम रहता था और उसको फिल करने के बाद ये वाला पेज ओपन होता था। लेकिन ऑफिशियली ईपीएस डिटेल्स का जो कॉलम है उसे रिमूव किया गया। अभी डायरेक्टली आप यहाँ पर आ सकते हो। दोस्तों ये सब चीज़ मैं इसके लिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर आप यूट्यूब में पहला video किसी का देखते हो तो उस पर आपको दिखाया गया है कि ईपीएस का डिटेल्स फिल करने का ऑप्शन है, ईपीएस का डिटेल्स यहाँ पर फिल करना होता है। लेकिन अगर आप लेटेस्ट video यूट्यूब में देखेंगे या आज का video अगर आप देख रहे हो तो इस पर आपको दिखेगा ईपीएस का यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है। तो आपको कुछ इस तरह का कन्फ्यूज़न ना हो कि मुझे ईपीएस का ऑप्शन नहीं मिला है, यहाँ पर यूट्यूब में video में ईपीएस का ऑप्शन है, तो ऐसा कन्फ्यूज़न ना हो, इसके लिए मैं इस चीज़ को मैं आप लोगों का सामने बता रहा हूँ। क्योंकि यहाँ पर ईपीएस का जो ऑप्शन है, ईपीएस का जो कॉलम था यहाँ पर ऑफिशियली ईपीएफओ ने रिमूव किया गया है। जैसे बैंक का जो ऑप्शन था, बैंक का जो डिटेल्स ऐड करने का ऑप्शन था उसको जैसे रिमूव किया था, ठीक इसी तरह से ईपीएफ, ईपीएस का यहाँ पर जो कॉलम था उसको भी रिमूव किया है। सो अभी हम लोग को यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर देखिए ऑप्शन आता है, व्यू के ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना नॉमिनी का डिटेल्स देख सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि कुछ आपने गलत फील कर दिया तो आप यहाँ पर एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करके आप उसे एडिट कर सकते हो। यहाँ पर ई साइन के ऑप्शन पर क्लिक करके आपका जो आधार कार्ड नंबर है, यहाँ पर कुछ लोगों को एक कन्फ्यूजन होता है, कुछ लोग यहाँ पर क्या करते हैं नॉमिनी का जो आधार कार्ड नंबर है यहाँ पर डाल देते हैं। तो आपको यहाँ पर अपना खुद का आधार कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन आता है, यहाँ पर क्लिक करके आप अपना जो भी नॉमिनी का डिटेल्स फिल किया था आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो। तो अभी हम लोग को क्या करना है, ई साइन का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जहाँ पर ई साइन लिखा है उसके नीचे आप क्लिक कर देंगे। अभी यहाँ पर आपको एक क्लिक करने का ऑप्शन आता है, यहाँ पर आप देख सकते हो, आप उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही आपका सामने यहाँ पर आधार कार्ड का जो वेबसाइट है यहाँ पर ओपन हो जाएगा ई साइन के लिए। तो यहाँ पर अपना खुद का आधार नंबर डालेंगे। ध्यान रखिए दोस्तों, यहाँ पर काफ़ी सारे लोग नॉमिनी का आधार नंबर डालते हैं, लेकिन यहाँ पर आपका खुद का आधार नंबर यहाँ पर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका सामने एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को आप यहाँ पर वेरीफाई करेंगे। चलिए मैं अभी यहाँ पर आधार नंबर डालता हूँ, उसके बाद गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। सो अभी मैंने यहाँ पर ओटीपी फिल कर दिया। उसके बाद यहाँ पर एक टिक करने का ऑप्शन आता है, आप उस पर टिक करेंगे। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अगर आपका पास ओटीपी रिसीव नहीं होता है आप रिसेंट ओटीपी पर क्लिक कर सकते हो। सो दोस्तों यहाँ पर फाइनली आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है पीडीएफ साइन सक्सेसफुली, ऊपर लिखा है ये हस्ताक्षर, मेरा जो नॉमिनी है यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर ऐड हो गया है। दोस्तों इतना ही है process. अगर आपने यहाँ तक काम कर लिया इसका मतलब आपका पीएफ में नॉमिनी सक्सेसफुली ऐड हो गया है। अगर आप अभी मैनेज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद e-nomination के ऑप्शन पर अगर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो लिखा आएगा, यहाँ पर आपका नॉमिनी का डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगा। आपका यहाँ पर जो नॉमिनी का डिटेल्स लिखा आ रहा है इसके नीचे अगर क्लिक करेंगे तो आपका पास एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगा। जैसे कि मैंने अभी यहाँ पर क्लिक कर दिया, उसके बाद देख सकते हो आपका सामने यहाँ पर एक ब्लैंक पेज आ रहा है। ठीक इसी तरह प्रॉब्लम आप लोग फेस कर रहे हो, आपका सामने वही पेज बार बार आता है, कुछ यहाँ पर डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं आता है। ठीक है, तो अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ आपको करना क्या है। यहाँ पर सबसे पहले आपको फिर से यहाँ पर ऊपर जो एक थ्री लाइन है इस पर आ जाना है। उसके बाद नीचे जो यहाँ पर जो एक ऑप्शन आता है डेस्कटॉप साइट, यहाँ पर फिर से आपको क्लिक करना है। दोस्तों ध्यान रखिए, आप पहले भी शुरुआत में यहाँ पर डेस्कटॉप साइट किए थे, लेकिन यहाँ पर अपना आप यहाँ पर डेस्कटॉप साइट डिसेबल हो गया है। तो आपको यहाँ पर फिर से आके यहाँ पर डेस्कटॉप साइट करना होगा। यहाँ पर वही प्रॉब्लम होता है आप लोगों के साथ, आप यहाँ पर आके फिर से डेस्कटॉप साइट नहीं करते हो और यहाँ पर ये पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो रहा है। जैसे कि मैं यहाँ पर डेस्कटॉप साइट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ, देखिए दोस्तों यहाँ पर क्लिक करते ही मेरे पास यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर लिखा रहा है do you want to download, तो यहाँ पर e-nomination लिख e-nomination dot P D F dot लिख के आपका मोबाइल पर एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगा। तो ये फाइल आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर मैं डाउनलोड करूँगा तो मेरा यहाँ पर पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगा। सो दोस्तों e-nomination का जो process है यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया है। इतना ही था process, मैं जैसे जैसे बताया उतना ही process है। अगर आपको video पसंद आए तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए रेगुलर अपडेट पाने के लिए, और इस video को एक लाइक कर दीजिए। अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कैसे pf में nominee, nominee का फ़ोटो, कैसे प्रोफाइल फ़ोटो आप क्रॉप करेंगे, कैसे resize करेंगे, ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ कैसे करना है, क्योंकि यही है मेन चीज़। हर कोई यहाँ पर क्या होता है, डिटेल्स को फिल कर पाता है, डिटेल्स को टाइप कर पाता है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारे लोग फ़ोटो को resize नहीं कर पाता है, इसके लिए अटक जाता है। तो चलिए मैं अभी आपको वही process दिखाता हूँ कैसे pf में फ़ोटो को resize करना है सही तरीके से। सो दोस्तों मैं अभी आ चुका हूँ मेरा फ़ोन का गैलरी पर। सबसे पहले तो आप एक फ़ोटो खींच लेंगे, जैसे फुल फ़ोटो खींचने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक हाफ फ़ोटो आप नॉर्मली mobile का कैमरा से आप खींच लेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे कि मेरे सामने एक फ़ोटो यहाँ पर आप देख सकते हो। सबसे पहले यहाँ पर जो फ़ोन का जो एडिट का एक ऑप्शन आता है, नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पर एक एडिट का ऑप्शन आता है, आप उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद क्रॉप करेंगे, आपका mobile पर जहाँ पर भी आपका क्रॉप का ऑप्शन रहेगा आप उसे क्रॉप कर लेंगे। कुछ इस तरह से, जैसे आपने देखा होगा जैसे पासपोर्ट साइज जो फ़ोटो होता है ठीक इसी तरह का एक साइज़ आप कर लेंगे, आपका अंदाज से करेंगे तो भी चलेगा। तो मैंने अभी यहाँ पर उसको क्रॉप कर दिया, आप यहाँ पर देख सकते हो मैं कैसे क्रॉप किया। उसके बाद मैं यहाँ पर ओके कर देता हूँ, उसके बाद मैं इस फोटो को सेव कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपका जो पहला स्टेप है यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। सबसे पहले आप एक फ़ोटो खींचेंगे नॉर्मली, उसके बाद फ़ोटो को आप यहाँ पर क्रॉप करेंगे, ये आपका फर्स्ट स्टेप है। अभी आपको सेकंड स्टेप मैं अभी आपको बताता हूँ। उसके बाद आप आ जाएंगे आपका फ़ोन का जो गूगल प्ले स्टोर है, यहाँ पर टाइप करेंगे इमेज कंप्रेसर करके।
इमेज कंप्रेसर लाइट करके आप सर्च करने के बाद आपका सामने ये वाला जो सॉफ्टवेयर है यहाँ पर ओपन आ जाएगा, तो आप उससे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेंगे। यहाँ पर आप इसका लोगो वगैरह देख लीजिए, किस तरह से इसका लोगो है आप यहाँ पर देख लीजिए। उसके बाद उसे डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ पर ओपन कर देंगे। मेरा ऑलरेडी डाउनलोड है, मैं यहाँ से अभी डायरेक्ट ओपन करता हूँ। यहाँ पर मैंने ओपन कर दिया। अभी कुछ ओपन करते ही कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। यहाँ पर आप टैप करेंगे स्क्रीन पर, टैप करते ही आपका सामने फ़ोन का गैलरी ओपन हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मेरा ओपन हो गया है। और आपने जब फ़ोटो को पहले बाद में क्रॉप करके रखा था, इस क्रॉप वाला जो फ़ोटो उसे आप सिलेक्ट करेंगे जो बाद में क्रॉप किए थे। यहाँ पर आपको देखना है, यहाँ पर देखिए साइड में इसका के बी देख सकते हो। अभी के बी है थ्री वन, मतलब तीन सौ सोलह के बी का अभी है ये इमेज। तो अभी हम लोग को उसको क्या करना है, सौ से नीचे करना है। वन हंड्रेड से नीचे आपका के बी होना चाहिए पीएफ में नॉमिनी के लिए, या उसके लिए प्रोफाइल के लिए भी आप सौ का कम कर सकते हो। तो अगर आपका यहाँ पर जितना भी के बी रहेगा आपको उस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं, चाहे वो वन, वन एम बी का हो, चाहे वो कितना के बी का हो, उस पर ध्यान देने की आपका ज़रूरत नहीं है। नीचे यहाँ पर टाइप करने की एक ऑप्शन आता है, देखिए कंप्रेस टू। यहाँ पर आप नॉर्मली आप यहाँ पर फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी आप टाइप कर सकते हो। नॉर्मली मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप यहाँ पर एट्टी टाइप करें। तो मैं यहाँ पर एट्टी टाइप करता हूँ। यहाँ पर बगल में एक ऑप्शन आता है, देखिए के बी एम बी, तो आपको उसको के बी में ही रखना है। अगर आपका यहाँ पर एम बी है तो आप उसे एम बी है तो उसे के बी करेंगे, उसको के बी में ही रहने, रहने देंगे। तो अभी यहाँ पर मैंने एट्टी यहाँ पर लिख दिया। उसके बाद मैं कन्वर्ट नाउ की ऑप्शन पर क्लिक करूँगा नीचे, तो यहाँ पर मेरा यह फ़ोटो कन्वर्ट हो रहा है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो फ़ोटो है यहाँ पर कन्वर्ट हो चुका है। और यहाँ पर यह फ़ोटो मुझे कहाँ पर मिलेगा, ऊपर एक लोकेशन आ रहा है, देखिए स्टोरेज इमुलेटेड इमेज कंप्रेसर करके एक फाइल है। आप इस फाइल पे जाएंगे तो आपका ये फ़ोटो दिखेगा और वहाँ से आप पीएफ में अपलोड कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपको ये फाइल आपका जो गैलरी में अगर मिलता नहीं है, काफ़ी टाइम हमें क्या होता है, ये जो फाइल दिया है ना गैलरी पे बहुत सारे काफ़ी टाइम ढूंढने के बाद भी ये फाइल नहीं मिलता है। इसके लिए और एक आसान टेक्निक मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर नीचे एक शेयर की ऑप्शन आता है, आप उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, आपका जो व्हाट्सअप है ना, यहाँ पर व्हाट्सअप को ओपन कर लेंगे यहाँ से, और किसी एक बंदा को या आपका ही नंबर पे या किसी के नंबर पे आप फ़ोटो को सेंड कर देंगे एक बार, तो क्या हो जाएगा, ये जो फ़ोटो है ना आपका गैलरी में पहले ही दिखने लग जाएगा। और बाद में आप यहाँ से क्या कर सकते हो, बहुत ही आसानी से आप अपना जो पीएफ में यहाँ पर ऐड कर सकते हो फ़ोटो को। ठीक इसी तरह आप पीएफ का और पीएफ का प्रोफाइल पिक और नॉमिनेशन के नॉमिनी का पिक यहाँ पर आप ठीक इसी तरह कंप्रेस कर सकते हो बहुत ही आसानी से। जैसे कि मैंने अभी जो फ़ोटो को कंप्रेस किया है, इसका जो इमेज क्वालिटी है ना बिल्कुल यहाँ पर डाउन नहीं हुआ, बिल्कुल यहाँ पर लो नहीं हुआ इमेज क्वालिटी। इमेज इमेज का जो क्वालिटी है यहाँ पर कोई भी ख़राब नहीं हुआ है। जैसा मेरा ओरिजिनल क्वालिटी था इमेज का, ऐसा ही ठीक ऐसा ही मतलब क्वालिटी है इस पर। अगर आप दूसरा किसी सॉफ्टवेयर से करते हो तो आपका इमेज क्वालिटी काफ़ी ख़राब हो जाएगा। ये जो फोटो है यहाँ पर अच्छा तरीके से नहीं दिखाई देगा। इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा, मैं अभी जो इमेज कंप्रेसर का जो ऐप है इसी ऐप को डाउनलोड कीजिए, इसी ऐप से आप फ़ोटो को रिसाइज कीजिए। तो क्या होगा, आपका जो ओरिजिनल फ़ोटो है ठीक इसी तरह रिसाइज करने के बाद भी, कभी एमबी को कम करने के बाद भी आपका फ़ोटो ओरिजिनल जैसा ही दिखेगा, यानी आपका फ़ोटो का जो क्वालिटी है यहाँ पर कोई लॉस नहीं होगा।
आई होप आपको इस video काफ़ी यूजफुल रहा होगा। अगर आपका मन में किसी भी तरह का सवाल है आप video के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन करके रख दीजिए। मिलते हैं अगला कोई नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।